क्या यह वही महामारी है जिसके बारे में बड़े बड़े भविश्य वक्ताओं ने भविश्य वानिगर कहा है कि बीश्वी सदी में एक ऐसी महामारी फैले ही जिसमें बहुत सारे लोग बेमोत मारे जाएंगे जग जाहिर है कि करोना वायरिस ने चीन से निकल कर पूरे विश्य विश्य पर मौत का कहर बरपा रखा है डबलू एच ओ के मताबिक अभी तक 45,693 मौते और 9,306 वैक्ती इस जानलेवा बिमारी के सिकार हो चुके हैं लेकिन दोस्तों ऐसे में राहत भरी खबर ये है कि इन भविश्य वक्ताओं ने ही मौत से बचने के लिए सटिक रास्ते बताए हैं तो चलिए देर ना करते हुए खंगालते हैं इन भविश्य वक्ताओं की भविश्य वानिया जैगुर्देव पंत के संस्तापक संतुलसिताजी की भविष्य बानी वैं अपनी पुस्तक जैगुर्देव की अमरबानी के तुस्ट बाइस पर लिखते हैं भविष्य में बिमारियों के बम फेके जाएंगे बिमारियों से लोग बेमोत मरेंगे इस परकार की शुरुवात चीन करेगा चीन अमेरिका के बड़े बड़े सहरों को नश्ट कर देगा वहां भी लोग बेमोत मरेंगे अमेर का चीन तर्था रूस और चीन में आपसी युद्ध होगा चीन में भी भारी संख्या में लोग मरेंगे चीन की बची अबादी को भारत सरण देगा आगे चल का ग्रेय युद्ध छिड़ जाएगा तब जान बचाना मुश्किल हो जाएगा अन और दवाईयों की कमी पड़ जाएगी मेरी बातों को आप हसी मजाक मानते हैं तो मैं आत्तम कल्यान का काम करता हूँ आप मेरी बातों को अभी ने माने जब सामने आएगी तब मानना फिर आगे प्रिष्टिक 30 पर लिखते हैं बाबा जैगुर्देव की गोशना सन 1972 में आगे विश्व्यूद होने पर भारी नुकसान होगा लासे पड़ी रहेंगी उठाने वाले नहीं मिलेंगे चीन पाकिस्तान अमिर्का आदी मुलकों से विशेले बम फेके जाएंगे अधिकांस बम भारत की धर्ती पर उतार लिए जाएंगे किटानू बम फेके जाने पर बेगुना इंसान जानवर पक्षियादे सब मरने लगेंगे तो भारत का एक फकीर ऐसी जबरचस्त उल्टी आंथी चलाएगा कि उसमें हाथी भी उड़ता नजर आएगा तेज हवाएं सबी कीडों को उड़ाकर वहां से ले जाएंगी जहां से बम फेके गए होंगे वहां फिर उस मुल्क के लोगों का सफाय हो जाएगा दोस्तों यहां पर इस भविष्य बानी में जैगुर देवजी ने एक फकीर के बारे में भविष्य बाने किये उन्होंने कहा है कि एक ऐसा भारत का फकीर एक ऐसा सन उल्टी आंधी चलाएगा जिसमें तेज हवाएं बहेंगी जितने भी बम फेके जाएंगे वह सारे उनकी धर्ती पर चले जाएंगे और वहां के लोगों का सफाय हो जाएगा तो दोस्तों देखना यह है कि वास्तों में वह फकीर कौन है संत तुलसिदास जिन इसी पुष्टे के प्रिष्ट उन्षट पर 1971 में भविष्य बानी करते हुए कहा था कि वह महापुरुस जो भारत को विष्य विजेता और विष्य गुरु बनाएगा जिसकी एक भासा हो होगी और एक झंडा होगा वैं भारत के एक छोटे से गाउं में जन्म ले चुका है संट रवीडाजchlossen कि विख्यात्व चमतकारी संथरा लेज्गितु संथरा जी थे बविष्य वानियों से तो ऐसा परफ्ठीत होता है कि मानों संथ्र विडास जीने सॉल वी सदी में ही इस कोहराम के बारे में जान लिया था उन्होंने इटली के बारे में बिलकुल सटिक भविश्य बानी करते हुए कहा है कि इटली में आने वाले समय में कोहराम मचेगा दोस्तो आपको बता दे कि रिटली में क्रोणा ने मोत का एक ऐसा टांडो मचाया है कि तेरह हजार से ज़्यादा लोग मर चुके हैं और एक लाग दस जार से ज़्यादा लोग संकर्मित हैं संत्रविदास जी लिखते हैं भारत में अवतारी होगा जो अती विश्मेकारी होगा ग्यानी और विज्यानी होगा वो अधभुत सैनानी होगा जीते जी कई बार मरेगा सदम वेश में जो विचरेगा देश बचाने के लिए होगा एक आहमान युग परिवर्तन के लिए चल बचाना होगा भारी छोड़ सब मैदान भागेंगे सब अपने अपने घर दुपकेंगे जिन जिन भारत मात सिताई जिसने इसकी करी लुटाई डून डून कर बदला लेगा सब हिसाब चुकता कर देगा चीन अरब की धूरी बनेगी विद्वनसक ताकत उबरेगी सभी भारत भी हो सकती है लंदन सागर में डूबेगा जो तीसरा परलेंकारी जो होगा भारी सहारी भारत होगा विश्व विजेता भारत होगा विश्व का नेता दुनिया का कारेल्य होगा भारत में नयाल्य होगा तब सत्यूग दर्सन आएगा संत्राज सुक बरसाएगा सहंस संत की बारे में भविष्य बाने हम रविदाजी भी कर रहे हैं कि तब सत्यूग दर्सन आएगा संत राजसुक भरसाएगा सहसर वर्ष तक सत्यूग लागे विष्य गुरू बन भारत सागे जैसा कि आपने पढ़ा कि दुनिया का कारियाले होगा भारत में नयाले होगा तो नयाले से तात पर यह है आई सी जे मतलब इंटरनेशनल कोर्ट ऑप जस्टिस जो की वरतमान में अमेर्का में है वै भारत मे चला आएगा तब भारत सभी देशों का परति नीरिताव करेगा और भारत विष्य विजेता और विष्य गुरू बनकर उभरेगा दोस्तों यह विष्य विजेता और विष्य गुरू की बात सिर्फ संत्रविदास जी नहीं कह रहे बलकि दुनिया के बड़े बड़े भव प्रजुलवर्ण ने विज्राइल जैसे महांदास्ट के प्रोहरार ने तथा नारवे के आनंदचारिये आधी की भविश्यवाणियां भी इस बात का समर्थन करती है। भारत के एक छोटे गाउं से उत्पन एक महान संथ की द्वारा भारत विश्विजिता बन जाएगा। 15.40.20 吗 चन्में शुर्द Olá शूर्ण जी ने आज के समय की प्रस्थितियों के बारे में भविश्यवाणिये ने बताया है कि इस माहमारी से कैसे बचा जा सकता है। वरत्मान समय के लिए सुर्दास जी की भविश्यवाणिये लिखते हैं रेमन धीरस जूना धरे समवत दो हजार के उपर ऐसा जोग परे, पूरा पच्छिम उत्तर दक्षिन 24 काल फिरे, अकाल मिर्तु जग माही व्यापे परजा भहुत मरे, स्वरन फूलवन पिर्थवी फूले धरम की बेल बढ़े, सहसर वर्स लगी सत्यूग व्यापे सुक्की दया फिरे, काल जाल से वही बचेगा जो गुरु का ध्यान धरे, सुर्दाष जी हरी की लिला ठारे नहीं टरे। यह पर सूरदाओं जी सावच साथ सब्दों में कह रहे हैं कि काल जाल से sit relent लोगू का ध्यान धरे दो सूरदाओं जी यह पर विज्ञान को भी चुनोती दे रहे हैं वैज्ञानिक पावर से नहीं अध्यास्मिक सकति से बचा हो सकता है कहा भी जाता है कि भगवान से विज्ञान है विज्ञान से भगवान नहीं है बविशेबानिया देखने के बाद अब बारी आती है कि इस गंभीर समेशा से मौत जैसे काल से कैसे बचा जासके यहाँ पर सोड़ाजी कहते हैं कि जो गुरु की सरण में जाकर भक्ति करेगा का वाचक मंडलेशवर व्य महा मंडलेशवर धर्म की रक्षा करने वाले धर्म गुरु अपने भगवानों से विश्वास खोए हुए वैज्ञानिक तिप्स देते हुए नजर आए किसी धर्म गुरु को अपने इस देव पर भरोसा ही नहीं देखने को मिला लेकिन ऐसे में ह सास्तर अनकूल साधना करें परमेशवर आपकी मिर्टू क्या आपकी आयू को सो वरस तक बढ़ा सकता है